सारे जहा से अच्छा हिंदूस्ता हमारा हम बुल बुले है इसके ये गुलिस्ता हमारा जैहिन नवशकार दोस्तों मैं सागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल सागर द इंडियन में दोस्तों आज 15 अगस 2021 हमारा पूरा देश स्वत बहुत बहुत तैय दिल से शुप कामना है दोस्तों आज के इस दिन पर मैं आप लोगों को एक स्पेशल स्टॉक मार्केट के रिलेटेट आप टीप समझीए या आगे का एक विजन बताना चाहता हूं जो आपको 101 परसेंट अगर आप उसको सीरियसली समझते तो आपको ब यंग जनरेशन से रिलेटेट, स्पोर्ट से रिलेटेट, हेल्थ से रिलेटेट, गरिब लोगों के राशन से रिलेटेट, कोवीट से रिलेटेट, अपने हेल्थ सेक्टर से रिलेटेट, जो मैनेफेक्टरिंग सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, हर इंडस्ट्री, हर बहुत ही जबर्दस्त उन्दा फैसिनेटिंग पॉइंट्स बताए उन्होंने जो 25 साल का वीजन देश के सामने रखा दोस्तों वीजन रखने वाले लोग काफी कम होते हैं यहाँ पर मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को प्रमोट नहीं करना चाहता हूं पर जो देश की प्रा बातित हो रहा है दोस्तों कि 16 cent मैं यहाँ यहाँ और दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हो चाहिक 않아요 95 जो है ॉ there करे कि हमारा जो पैसा है कि समय के साथ बढधा जाए तो इसके लिए कुई टेक्निकल एनलेश कोई फड़स्टा launcher analysis की ज़रूरत नहीं अगर आप 25 साल का सच में वीजन रखते हो अपने देश के साथ चलना चाहते हो तो आखे बंद करके nifty bees जिसे हम ETF केते हैं आप उसमें पैसा लगए उस पर मैंने special video भी बनाया था जिसमें मैंने clear title दिया था कि invest on इंडिया देश पर पैसा लगा हो मैं लिंक दे दूँगा आप चाहे वो देख सकते हो आप nifty bees में investment करना start कर सकते हो या तो आप जो है mutual fund जो होते हमारे mutual fund में सुन लीजे मैं पूरे mutual fund की बात नहीं कर रहा हूँ mutual fund में index fund में आप पैसा लगा सकते हो nifty index fund में लगा सकते हो nifty 50 के index fund में आप जो है या तो बीएसी के index fund में आप बिलकुर आखे बन करके पैसा लगा सकते हो और 25 साल का vision रखे दोस्तों आज जो ये 16,500 का nifty है ये वीडियो आप मेरे 25 साल बाद जरूर देखेंगे तब अपना nifty शायद 40 से 50,000 के पास trade कर रहा होगा तो अगर आपको ये point मेरा बहुती simple और आसान तरीके से मैं ने बताया है कोई इसमें technical fundamental के analysis की जरूतनी बस विश्वास रखे अपने देश पे अपने देश के भविश्य पे अगर आपको बाते पसंद आई होगी तो comment में आज कम से कम जैहिंद लिखना ना भूलिए और वीडियो को like share जरू कीजे थैंक्यू